Hello my dear friends, welcome to BEST English Classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं पर्सी बिशे शेली का लिखा England in 1819। P B Shelley एक रोमांटिक पोइट थे, पर ये जो पर्टिकुलर पोयम है ये एक राजनीतिक गुस्से और आशा की थीम को लेकर चलती है। ये एक सोनेट है और इसका जो सेटिंग है ये उस टाइम पे लिखी गई है जब इनकी होम कंट्री England एक बहुत ही ख़राब समय से गुजर रही थी। पोएम के शुरू में ही वो जो England के लीडर्स हैं उन पर अटैक करते हैं, उन्हें आ, बुरा भला कहते हैं और मोनार्की को भी, यानी जो राजतंत्र है, राजा हैं और राजकुमार हैं, उन्हें भी बुरा कहते हैं। साथ ही में वो ये कहते हैं कि लालची जो सरकार है वो बहुत ही बुरी तरीके से ऑप्रेस कर रही है बेचारे भूखे सिटीजन्स को और उनकी जो आज़ादी है उसको क्रश कर रही है। साथ ही साथ धर्म भी कोई कंफर्ट नहीं दे रहा है लोगों को। चर्च जो है वो पूरी तरीके से करप्ट हो गया है और क्राइस्ट लेस हो गया है, यानी वहाँ पर भगवान है ही नहीं। पर अपने फाइनल कपलेट में जो आखिरी दोहा आएगा उसमें वो कहते हैं कि एक समय आएगा जब ये सारे मरे हुए राजनेता, पूरा तंत्र, सारे इंस्टीट्यूशंस और मोनार्की, ये सब एक दिन फिर से पुनर्जन्म लेंगे और England भी फिनिक्स चिड़िया की तरह अपनी ही राख से दोबारा जन्म लेगा। फिनिक्स एक काल्पनिक चिड़िया है जिसका जिक्र माइथोलॉजी में आता है, जो कि जब मर जाती है तो उसमें आग लग जाती है और उसकी राख में से ही वापस एक नए बच्चे का जन्म होता है। अब हम इसको देखेंगे लाइन टू लाइन। तो सबसे पहली लाइन है an old mad blind despised and dying king. वो कह रहा है ये जो राजा है ये बूढ़ा है, पागल है, अंधा है, मतलब ये देख नहीं सकता इसके आसपास दुनिया में क्या हो रहा है, और डिस्पाइज्ड यानी इसका देश इससे नफरत करता है और ये मर रहा है। अगली लाइन है princes the dregs of their dull race, कि इनकी जो एवरेज सी फैमिली है जिसमें कोई दम नहीं है, उस फैमिली लाइन के अब ये अंतिम है और वो भी बिल्कुल वर्स्ट हैं, कोई काम के नहीं है ये राजकुमार।
Who flow through public scorn mud from a muddy spring, जो कि बहते हैं और पब्लिक इनसे नफरत करती है। ये गंदे कीचड़ वाले झरने के कीचड़ हैं, मड हैं। Rulers who neither see nor feel nor know, ऐसे राजा जो ना देख सकते हैं, ना उन्हें कोई महसूस होता है, ना वो कुछ जानते हैं कि England की प्रॉब्लम्स क्या हैं, ना तो वो समझ रहे हैं, ना ही वो केयर कर रहे हैं। फिफ्थ और सिक्स्थ लाइन है, but leech like to their fainting country cling, पर वो एक लीच की तरह चिपके हुए हैं अपनी बेहोश होती कंट्री से, कस के, क्लिंग मतलब कस के चिपके हुए हैं और खून चूस रहे हैं। Till they drop blind in blood without a blow, और वो तब तक नीचे खींचते जा रहे हैं उससे ब्लड जब तक कि वो खुद ना मर जाएं ज़्यादा ब्लड ले लेने की वजह से। सेवेंथ लाइन है, a people starved and stabbed in the untilled field, लोग जो हैं वो भूखमरी से तड़प रहे हैं और स्टैब्ड, स्टैब का मतलब होता है जैसे उन्हें खंजर मारा गया हो, तलवार मारी गई हो। इन द अनटिल्ड फील्ड मतलब ऐसे खेत जहां पर कि कुछ भी काम नहीं हुआ है, जहां हल नहीं जोता गया है, जहां फार्मिंग नहीं की गई है, वहां पे उनके साथ वायलेंस हुई है। एट्थ और नाइन्थ लाइन है, an army which liberticide and prey makes as a two edged sword to all who wield. और ऐसी आर्मी जो लिबर्टी साइड करे, दो वर्ड से मिलकर बनाई है, लिबर्टी मतलब आज़ादी, साइड मतलब ख़त्म करना, एंड प्रे और शिकार करती है। ये एक दुधारी तलवार की तरह है और अपने ही लोगों को मारती है। टेंथ लाइन है, golden and sanguine laws which tempt and slay. Golden और सैंग्विन क्यों कहा गया है इनको? क्योंकि एक तो ये लालच से भरे हुए हैं, लालच की वजह से ये कानून है, और बहुत ही वायलेंट हैं, बहुत ही हिंसक हैं ये कानून, ये हैं ही करप्ट। टेम्प्ट मतलब आकर्षित करना, यहाँ पे इसका मतलब करप्शन से है, एंड स्ले मतलब तलवार चलाना, मारना, किल करना। इलेवेंथ लाइन है, रिलीजन क्राइस्टलेस, धर्म जिसमें अब भगवान है ही नहीं, गॉडलेस, अ बुक सील्ड, कि ये बिल्कुल ऐसा है जैसे एक धार्मिक पुस्तक को, बाइबल को सील करके बंद कर दिया गया है।
A senate time's worst statute unrepealed. और सेनेट किसको कहा जाता है? पार्लियामेंट को। और सेनेटर किसको कहते हैं? पार्लियामेंटेरियन को। वो अपने सबसे बुरे दौर में है, सबसे बुरे समय में है, जो हाँ सबसे बुरे से बुरे लॉ बनाए जा रहे हैं। और वो अभी भी इतने बुरे लॉ पास करने के बाद भी अभी भी वो पावर में है। अब कुछ ग्रेव्स की बात हो रही है, from which a glorious phantom may rise to illumine our tempestuous day. तो अब ये जो फाइनल कपलेट है दो लाइन का, वहाँ पे ये कह रहा है कि ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं इनका वो उनको कंपेयर कर रहा है वो कि उस ग्रेव की तरह है, उस कब्र की तरह है जिसमें से एक ग्लोरियस स्पिरिट निकलेगी और इस मुसीबत वाले समय को शांत कर देगी और वो रोशनी से भरी हुई होगी। यहाँ पर फिनिक्स बर्ड का जिक्र हो रहा है। यदि मैं थीम की बात करूं तो इस पोएम की, इस सोनेट की थीम है नेशनल डिस्ट्रक्शन और फिनिक्स की तरह रीबर्थ। पहले पूरा एपोकैलिप्स, पूरी तरह केओस, हर तरफ करप्शन, देश पूरी तरह टूटा हुआ है, जो रूलर हैं वो पैरासाइट की तरह हैं, खून चूस रहे हैं। यहाँ पे स्पेसिफिकली बात की जा रही है किंग जॉर्ज थर्ड की। यदि हम सिंबल की बात करें तो इसमें एक वर्ड आया था मडी वाटर। तो यहाँ पे मडी वाटर किस बात का सिंबल है कि जो राजा हैं उनका नेचर बहुत ही हार्मफुल है, वो उतने बुरे हैं। इसके अलावा उन्हें लीच कहा गया है कि ये बहुत ज़्यादा ग्रीडी हैं, जैसे लीच खून चूसती है ऐसे ही ये खून चूस रहे हैं। फिर जो आर्मी है उसको डबल एज्ड सॉर्ड कहा गया है। बाइबल में भी कई बार ऐसी तलवार का जिक्र आता है जो दुधारी है। यदि हम पोएटिक डिवाइसेस की बात करें तो इसमें बहुत सारे पोएटिक डिवाइस काम में आए हैं। मेटाफर का यूज़ हुआ है, जैसे पहली लाइन में ब्लाइंड कहा गया है, वो एक्चुअल में ब्लाइंड नहीं है पर क्योंकि वो आसपास के लोगों को देख ही नहीं रहे इसलिए उन्हें ब्लाइंड कहा गया है, वो लिटरली ब्लाइंड नहीं है। अब आगे सिमलीज का बहुत यूज़ हुआ है, जैसे कि फिफ्थ और सिक्स्थ लाइन में कई एल्यूजन्स का यूज़ हुआ है इसमें। यदि हम इसकी फॉर्म की बात करें तो ये एक सोनेट है, जैसा कि इंग्लिश और इटालियन सोनेट्स होते हैं। टोटल 14 लाइंस हैं इसमें। आयम्बिक पेंटामीटर का यूज़ हुआ है। पहले एक सेस्टेट है, एक छः लाइन का स्टेंजा है और फिर एक ऑक्टेव है, एक आठ लाइन का स्टेंजा है। पैटर्न की बात करें तो पोएम की जो शुरुआती चार लाइनें हैं उनमें ए बी ए बी का राइम पैटर्न है।
और फिर एक इसमें टर्न आता है, पोएम की थीम थोड़ी सी चेंज होती है और लास्ट में एक क्लोजिंग कपलेट है। मीटर मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया कि इसमें आयम्बिक पेंटामीटर का प्रयोग हुआ है। इसमें खासतौर पे किंग जॉर्ज थर्ड को अटैक किया गया है। स्पीकर खुद P B Shelley ही हैं। सेटिंग की बात करें तो England की सेटिंग है। 1819 टाइटल खुद ही हमें बता रहा है। I hope ये पोएम आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। यदि आपको हमारा काम पसंद आया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को क्लिक करें, क्योंकि इंग्लिश लिटरेचर के बहुत सारे वीडियोस इस चैनल पे अवेलेबल हैं। आप सर्च भी कर सकते हैं अपने टॉपिक्स को। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक भी करें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें, इससे बहुत मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much. All the best for your exams.